सभी को नमस्कार, मेरे इस चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जिन mahilaon mein या तो garbh dharan हो नहीं रहा है, अगर हुआ तो कुछ समय बाद में बार-बार garbhpat हो जाता है, या पूरा बच्चा होने लगा तो मर्द पैदा हुआ, पैदा हो गया तो दो-चार साल में बच्चे की मृत्यु हो जाती है। कई बार ऐसे बच्चे मर गए हैं। उन महिलाओं को अब बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं जो अभी आज आपको जानकारी दूंगा, ये अगर आप उसका उपयोग कर लेते हो तो ऋषियों की, संत महात्माओं की, शास्त्रों का जो हवाले हैं उनके अनुरूप इसका उपयोग करने वाली महिला के बच्चे न तो मरेंगे और दूसरे औसतन दूसरे जितने भी जो उम्र पाके जाते हैं दीर्घायु होकर ये बच्चे। मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है कि अभी मुझे मालूम पड़ने लगा है कि आप काफ़ी लोग मेरा इस नुस्खे का उपयोग कर और इसका फ़ायदा ले रहे हैं और आगे शेयर भी कर रहे हो। जिन जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी वैल्यूएबल जानकारी नित नई आपके पास सबसे पहले पहुंचती रहे। भागभरी बोलते हैं पंजाबी और सिंधी भाषा में, पुत्र जीवा बोलते हैं संस्कृत में। ये इतना जबरदस्त वृक्ष है, ये अभी सारी समस्या जो मैंने आपको बताई, अगर इसका सेवन कर लेते हैं तो जड़ मूल से ये सारी समस्याएं खत्म हो जाती है। हजारों सालों से ये अनुभूत जानकारी है जो मैं आपको दे रहा हूँ। सिद्ध योगी नित्यनाथ जी महाराज ने अपनी हस्तलिखित पुस्तक रस रत्नाकर, उस, उस पुस्तक में इसका इतना जबरदस्त प्रशंसा कर रखी है कि उन्होंने कहा है कि अगर मान लो सौ परसेंट जो बांझ बन चुकी है महिला और सारे रास्ते उसके अगर बंद हो गए हो, अगर इस पुत्र जीवक वृक्ष के फल, पत्तियां और जड़ इनको कूट पीस कर महीन पाउडर बनाकर एक चम्मच सुबह भूखे पेट दूध के साथ और रात्रि को सोते समय एक चम्मच दूध के साथ सेवन करता है तो ये सारी समस्या महिलाओं में खत्म हो जाती है। उन्होंने तो इससे आगे बढ़कर और लिखा है सिद्ध पुरुष जी ने कि अगर सौ परसेंट नपुंसक मनुष्य बन चुका है और सारे विकल्प उसके बंद हो गए हो, वो अगर पुरुष भी इसका सेवन करता है तो उसकी नामर्दानगी सौ परसेंट खत्म हो जाती है, केवल इसके नियमित सेवन करने से।
और सबसे बड़ी बात, इसके सेवन के बाद में जो बच्चा पैदा होगा वो दूसरे औसतन बच्चों से दीर्घायु रहेगा, निरोग रहेगा। और योगी जी ने तो यहाँ तक बताया है कि अगर महिला इसके बीजों की और पत्तियों की माला बनाकर गले में डालती है तो कुछ समय में ही उसको गर्भधारण होगा ही होगा। कई जगह प्रचलन में है इसके फल और पत्तियों की माला बच्चे लोग पहनते हैं ताकि वो जीवन में दीर्घायु रहे और बलिष्ठ रहे। आयुर्वेद के द्रव्य गुण विज्ञान शास्त्र में इसका जबरदस्त वर्णन है। उसमें लिखा हुआ है, अगर पुत्र जीवक बीज के बीज दो ग्राम और दो ग्राम अगर शिवलिंगी बीज का नियमित सेवन अगर कोई महिला करती है तो शर्तिया सौ परसेंट उसके बच्चा होगा ही होगा। इतनी जबरदस्त कमाल का है ये। और इसी पुत्र जीवक वृक्ष के लिए लेकर जो पतंजलि वाले बाबा रामदेव है, वो बड़े विवादों में एक विषय बना था। उनकी दवा का नाम रखा था उन्होंने पुत्र जीवक बीज, जबकि इसमें विवाद का कोई आवश्यकता ही नहीं है। हजारों सालों से ये वृक्ष है और इसकी उपयोगिता आयुर्वेद में काम आ रही है और ये निसंतान के लिए तो काम करता ही करता है, इसके अलावा दशकों बीमारियां जड़ मूल से खत्म करने की क्षमता रखता है। सेवन करते समय इस परहेज का विशेष ध्यान रखें कि तेल, खटाई और मसाले वाली जो वस्तुएं हैं और गर्म वस्तुएं हैं उसका सेवन न के बराबर करें या बिल्कुल ना करें।